Aakalan aakalan को समझना आसान है। जब भी हम लोग बाज़ार या मेला में जाते हैं तो कितना खर्च करना है ये पता नहीं होता है। हम ये देखते हैं कि बाज़ार में हमें क्या क्या खरीदना है और कहाँ कहाँ खर्च करना है। फिर हम अंदाज़ा लगा कर के एक राशि तय करते हैं और उतना ही राशि लेकर बाज़ार जाते हैं। इसी प्रकार जन्मदिन, पार्टी, किसी उत्सव, शादी आदि में कितने लोग शामिल होंगे ये पता नहीं होता है। एक अंदाज़ा से ही हम लोग उनका व्यवस्था करते हैं। तो एक अंदाज़ा ही क्या कहलाएगा? आकलन, ठीक है। और आकलन को आप लोग आंकड़ा भी कह सकते हैं, ठीक है। तो संख्या में कुछ भी नहीं है, आप उदाहरण के माध्यम से समझिए। अगर उन्नीस का आकलन लिखना हो यानी सन्निकटन संख्या लिखना हो तो आप क्या कीजिएगा, बीस लिखिएगा, यानी उन्नीस के नज़दीक बीस ही है, बीस लिख दीजिए, ठीक है। अब ग्यारह के नज़दीक क्या है तो दस है, दस लिख दीजिए। बारह के आप दस लिख सकते हैं, अठारह के नज़दीक बीस हो जाएगा, सोलह के बीस हो जाएगा, पचास के नज़दीक सौ हो जाएगा, और तीन सौ उनचास है तो हम इसको डायरेक्ट तीन सौ लिख सकते हैं, और तीन सौ पचास है, देखिए यहाँ पर गौर कीजिए, एक कम है तो हम तीन सौ लिख दिए, अगर एक ज़्यादा है तो हम चार सौ मान लिए, ठीक है। आप देखिए छः सौ छियानवे है तो डायरेक्ट हम कितना लिख दिए, सात सौ, ठीक है। अब उदाहरण के माध्यम से समझिए, मुझे छः सौ अड़सठ रुपये का दूध लेना है और दो सौ चौरानवे रुपये के पुस्तक लेना है, तो मुझे पापा से कुल कितने रुपए मांगनी चाहिए? तो सिंपल है, चार सौ कितना है, अड़सठ है, चार सौ अड़सठ, तो इसको हम सन्निकटन संख्या कितना मान सकते हैं, डायरेक्ट मान सकते हैं पाँच सौ, ठीक है। और दो सौ चौरानवे है तो इसको हम कितना मान सकते हैं, दो सौ चौरानवे रुपया है कि बुक है तो हम कितना मान सकते हैं, डायरेक्ट हम इसको मान सकते हैं तीन सौ। तो अब इसको जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, आठ सौ। तो कुल पैसे पापा से कितने मांगने चाहिए, आठ सौ रुपया। तो इस तरह बनाया जाता है। नौ सौ सतासी रुपये है तो इसका हम सन्निकटन संख्या ले लेंगे कितना, एक हज़ार। और यहाँ पर देखिए दस हज़ार एक सौ इक्कीस है तो इसका सन्निकटन संख्या ले लेंगे हम दस हज़ार एक सौ, ठीक है। अब दोनों को जोड़ देंगे कितना हो जाएगा, ग्यारह हज़ार एक सौ, ठीक है। तो इतना रुपया हो गया। अब इसको समझिए, इक्कीस हज़ार आठ सौ बहत्तर है प्लस में तिरसठ हज़ार चार सौ इक्कीस है, तो इसका सन्निकटन हम ले लेंगे डायरेक्ट बाईस हज़ार और इसका हम ले लेंगे डायरेक्ट देखिए तिरसठ हज़ार। अब दोनों को जोड़ देंगे हो जाएगा कितना, पचासी हज़ार।